ओम शान्ती, 22 मई 2024 मीठे प्यारे बाबा के आज की मधुर महवाक्य, आज की मुली के कुछ फिशेश पॉइंट्स, आज बाबा हमी समझाते कि हम बच्चों को अंतर मुखी हो अपनी कम्यों की जाँच करनी हैं, जैसे पाप ने हम बच्चों को श्रिंगार किया है, ऐसे सब का श्रिंगार करना है, देहे में होते हुए भी देही अभीमानी हो रहना है, सभी से ममत्व निकाल एक लवली पाप को ही याद करना है, सदा संपूर्ण पवित्र और प्योरिटी की रॉयल्टी में ही रहना है, तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुडली, ओ शांती, बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें कर्मा तीत बन कर जाना है, इसलिए अंदर में कोई भी फ्लॉ नहीं रहना चाहिए, अपनी चांचकर कम्या निकालते जाओ, प्रेश्ण, किस अवस्था को जमाने में मेहनत लगती है, उसका पूरुशार्थ क्या है, उत्तर, इन आखों से देखने वाली कोई भी चीज सामने न आए, देखते भी न देखो, दे में रहते, दे ही अभिमानी रहो, ये अवस्था जमाने में टाइम लगता है, बुद्धी में सिवाए बाप और घर के कोई वस्थू याद न आए, इसके लिए अंतर मुखी हो अपनी चाच करनी है, अपना चाच रखना है, उम शान्ती, मीठे मीठे सिखिलेदे रूहानी बच्चे ये तो चानते हैं कि हम अपनी देवी राजधानी स्थापन कर रहे हैं, इसमें राजाएं भी हैं, तो प्रजा भी है, पुरुशार्थ तो सब करते हैं, जो जास्ती पुरुशार्थ करते हैं, वे जास्ती प्राइज लेते हैं, ये तो एक common काईदा है ये कोई नई बात नहीं है इसको देवी बगीचा कहो वा राजधानी कहो अभी यह है कल्यूगी बगीचा अत्वा कांटों का जंगल उसमें भी कोई बहुत फल देने वाले ज़ाड होते हैं कोई कम फल देने वाले होते हैं कोई कम रस वाले आम होते कोई कैसे होते हैं फूलों के फलों के ऐसे भिन भिन प्रकार के ज़ाड होते हैं वैसे ही तुम बच्चों में भी नंबर बार पुरुशार्ट अनुसार हैं, कोई पोखत अच्छा फल देते हैं, कोई हलका फल देते हैं, भिन-भिन जाड होते हैं, ये फल देने वाला बगीचा है, इस देवी जाड की स्थापना हो रही है, अत्वा फूलों के बगीचे की स थापना हो रही है, कल्प पहले मिसल, आहिस्ते आहिस्ते मीठे, खुश्पोदार भी बन रहे हैं, नमबर वार पुरुशार्थ अनुसार, सब वेराइटी है ना, बाप के पास भी आते हैं, बाप का मुखडा देखने, ये तो जरूर समझते हो, बाबा हमको स्वर्ग का मालि बनाते हैं, ये बच्चों को निश्चे है जरूर, बेहत का बाबा हमको बेहत का मालिक बना रहे हैं, मालिक बनने में खुशी भी बहुत होती है, भद के मालिक बने में दुख है, ये खेल ही सुख और दुख का बना हुआ है, और ये भी भारत वासियों के लिए ही है, बच तो संभालो, घर पर धनी की नजर रहती है ना, तो बाप भी एक-एक बच्चे को बैठ देखते हैं, इन में कौन-कौन से गुण हैं और कौन से अफगुण हैं, बच्चे खुद भी जानते हैं, बाबा अगर कहे कि बच्चे तुम सब अपनी-अपनी खामियां आपे ही सकते हैं, हम अपने में क्या-क्या खामी समझते हैं, कोई न कोई खामी है जरूर, समपूर्ण तो कोई बने नहीं है, हाँ, बनना जरूर है, कल्प-कल्प बने हैं, इसमें कोई संचे नहीं, परन्तु इस समय खामी है, वे बतलाने से बाबा उस पर ही समझाएंगे, इस समय तो बहुत खामिया है, मुख्य सब खामिया होती ही हैं देह अभिमान के कारण, वे फिर बहुत हैरान करती है, अवस्ता को आगे बढ़ने नहीं देती, इसलिए अब पूरी रीती, पुरुशार्थ करना है, ये शरीर भी अभी छोड़ कर जाना है, देवी कुन भी यहां ही ध खारण करके जाना है, करमातीत अवस्ता में जाने का अर्थ भी तो बाबा समझा रहे हैं, करमातीत होकर जाना है, तो कोई भी फ्लो न रहे, क्योंकि तुम हीरे बनते हो ना, हमारे में क्या-क्या फ्लो है, ये तो हर एक चानते हैं, क्योंकि तुम चेतन्य हो, जड़ हीरे म फ्लॉव होगा तो वे निकाल थोड़े ही सकेंगे तुम तो चेतन्य हो तुम इस फ्लॉव को निकाल सकते हो तुम कौड़ी से हीरे जैसा बनते हो तुम अपने को अच्छी रीती जानते हो सर्जुन पूछते हैं कौन सा फ्लॉव है जो तुमको अठकाता है आगे बढ़ने पिछाड़ी में बनना है एस सब अभी निकालना है अगर फ्लॉव नहीं निकलता तो हीरे की वैल्यू कम हो जाती है यह भी बड़ा पक्का जोरी है ना सारी आईए हीरे ही इन आखों से देखी है ऐसा जोरी कोई होगा नहीं जिसको इतना हीरों को पर रखने का शौक हो कोई न कोई फ्लॉव है जरूर संपूर्ण बने नहीं है चतन्य होने कारण तुम पुरुशार्थ से फ्लॉव निकाल सकते हो हीरे जैसा तो बनना है जरूर सो तब बनेंगे जब पूरा पुरुशार्थ करेंगे बाप कहते हैं तुमारी अवस्था ऐसी पक्की हो जो शरीर चूटने समय अंत में कोई भी याद न आए ये तो क्लियर है मित्र समंदी आधी सबको भूलना है समंद रखना ही है एक बाप से अभी तुम हीरे बन रहे हो ये जवारात की दुकान है तुम हर एक जोहरी हो ये बातें दूसरा कोई भी चानता नहीं तुम बच्चे चानते हो हर एक के दिल में है हम विश्व के मालिक बन रहे हैं फूरुशार्थ अनुसार जिन्हों को उच्पद मिला है उन्होंने जरूर फूरुशार्थ किया है हैं तो तुम्हारे मेंसे ही ना तुम बच्चों को ही इतना फूरुशार्थ करना है इसलिए बाबा एक-एक बच् ना ये कैसा खुश्बूदार फूल है, ये कैसा है, इनमें बाकी क्या फ्लो है, क्योंकि तुम चैतन्य हो, चैतन्य हीरे चांद सकते हैं ना, हमारे में क्या-क्या खामी है, जो बाप से बुद्धी योग तुड़ाई कहां ना कहां भटकाते हैं, बाप तो कहते हैं बच्छे माम एकम याद करो, दूसरा कोई याद न आए, प्रहस्विभार में रहते एक बाप को याद करना है, इनों की तो भट्टी बननी थी, जो तयार हो निकली सर्विस के लिए, देखते हैं, पुराने पुराने जो हैं वे अच्छी सर्विस कर रहे है थोड़े नए भी एड़ होते जाते हैं पुरानों की भत्टी बनने थी बल पुराने हैं तू भी खामिया हैं जरूर हर एक अपनी दिल में समझते हैं कि बाबा जो अवस्था बनाने लिए कहते हैं वे अभी बनी नहीं है एम आपजेक्टों बाप समझाते हैं सबसे चास्ती खाद है देह अभिमान की तब ही देह की तरफ बुद्धी चली जाती है देह में होते हुए देही अभिमानी बनना है इनाकों से देखने वाली चीज कोई भी सामने न आए ऐसी अवस्था जमानी है हमारी पुद्धी में सिवाए एक बाप के और शांती धाम के कोई भी वस्तु याद न आए कुछ भी साथ नहीं ले जाना है पहले-पहले हम नए संबंद में आए अभी है पुराना संबंद पुराने संबंद की जरा भी याद न आए गायन भी है अंतकाल ये अभी की बात है गीत तो कल्यूगी मनुश्यों ने बनाए है परन्तु वे समझते थोड़े ही है मूल बात बाबा समझाते है एक बाप के सिवाए और कोई याद न आए एक बाप की याद से ही तुम्हारे बाप कट जाएंगे और पवित्र हीरे बनेंगे कोई-कोई पत्थर तो बहुत वैल्यूइबल होते है मानिक भी वैल्यूइबल होते है बाप अपने से भी बच्चों की वैल्यू ओच करते रहते है अपनी जाच करनी होती है बाप कहते हैं अंतर मुख हो अपने में देखो हमारे में क्या खामी है तहां तक दे अभिमान है बाबा पुरशार्थ के लिए भिन भिन युक्तियां समझाते रहते हैं जितना हो सके एक की याद रहे भल कितने भी प्यारे हों खुबसूरत बच्चे बहुत लवली हों तो भी किसकी याद न आए यहां की कोई भी चीज याद न आए कोई-कोई बच्चे में बहुत मोह रहता है बाब कहते हैं उन सब से ममत्व मिटाई एक की याद रखो एक लवली बाब से ही योग रखना है उन से सब कुछ मिल जाता है योग से ही तुम लवली बनते हो लवली आत्मा बनती है बाब लवली फ्योर है ना आत्मा को लवली फ्योर बनाने के लिए बाब कहते हैं बच्चे जितना तुम मुझे याद करेंगे तुम अथा लवली बनेंगे तुम इतने लवली बनते हो जो तुम देवी देवताओं की अब तक पूजा हो रही है बहुत लवली बनते हो ना आधा कल्ब तुम राज्य करते हो और फिर आधा कल्ब तुम ही पूजे जाते हो तुम खुद ही पुजारे बन अपने चित्रों को पूजते हो तुम हो सबसे लवली बनने वाले परंतु जब लवली बाप को अच्छी रीती याद करेंगे तब ही लवली बनेंगे सिवाई एक बाप के और कोई याद न आए तो अपनी जाच करो कि बाप को बहुत लवसे याद करते हैं बाप की याद में फ्रेम के आंसु आ जाएं बाबा मेरा तो आपके सिवाई दूसरा न कोई और कोई की याद न आए माया के तुफान न आएं तुफान तो बहुत आते हैं न अपने उपर बहुत चांच रखनी है हमारा लव बाप के सिवाई और कोई तरफ तु नहीं चाता है भल कितनी भी प्यारी चीज़ों तो भी एक बाप की ही याद आए तुम सब एक माशुक के आशिक बनते हो आशिक माशुक जो होते हैं एक बाद एक दो को देख लिया बस शादी आधी भी नहीं करते रहते भी अलग हैं परनतु एक दो की याद बुद्धी में रहती है अभी तुम जानते हो हम सब आशिक हैं एक माशुक के उस माशुक को तुम भक्ती मार्द में भी बहुत याद करते थे यहां भी तुम्हें बहुत याद करना है जिबकी वे सम्मुख है बाप कहते हैं मा मेकम याद करो तो तुम्हारा बेडा पार हो इसमें संचे की कोई बात नहीं है भगवान से मिलने के लिए सब भब्ती करते हैं यहां कोई-कोई बच्चे तो बहुत हड़ी सर्विस करते हैं सर्विस के लिए जैसे एकदम तड़फते हैं बहुत मेंद करते हैं ये भी तुम जानते हो कि बड़ी आधमी इत्रा नहीं समझ सकेंगे पर अंधू तुम्हारी मेंद कोई व्यर्थ नहीं चाती है कोई समझ कर लायक बनते हैं फिर बाबा के आगे आते हैं तुम समझते हो ये लायक है वा नहीं दृष्टी तो उनों को तुम बच्चों से मिलती है श्रिंगार करने वाले तुम बच्चे हो जो भी यहां आयो किये हैं उन सब को तुम बच्चों ने श्रिंगार कराया है आते हो बाप आफरीन देते हैं जैसा श्रिंगार किया है ऐसा ही औरों को भी कराते हैं बल्कि अपने से भी औरों को अच्छा करा सकते हैं सबकी अपनी अपनी तकदीर है ना कोई कोई समझने वाले समझाने वालों से भी तीखे हो जाते हैं समझते हैं इनसे हम अच्छा समझ सकते हैं समझाने का नशा चड़ता है तुबे फिर निकल पड़ते हैं बाप दादा दोनों की दिल पर चड़ पड़ते हैं बहुत नए-नए हैं जो पुरानों से भी दीखे हैं कांटों से अच्छा फूल बन पड़े हैं इसलिए पापा एक-एक को बैट देखते हैं इनमें क यह कमी इनमें से निकल जाए तो बहुत अच्छी सर्विस करें बागवान है ना दिल होता है उठकर पिछाडी में भी जाकर देखों क्योंकि पिछाडी में भी जाकर बैठते हैं अच्छे-च्छे महारतियों को तो फ्रंट में बैठना चाहिए इसमें किसको धक्का आने की तो बात ही नहीं अगर धक्का आएगा रूठेंगे तो अपनी तकदीर से रूठेंगे सामने फूलों को देख देख अधा खुशी होती है यहें बड़ा अच्छा है इसमें थोड़ा दिफिकल्ट है यह बहुत अच्छा साफ है इनमें अंदर कोई चंचमी पड़ी है तो वे सारा किछड़ा निकालना है बाप जैसा लव कोई नहीं करता स्त्री का भी पती में लव रहता है ना पती का इतना नहीं होता वे तो दूसरी तीसरी स्त्री कर लेते हैं स्त्री का तो पती गया बस या हुसेन या हुसेन करती रहती है पुर्षों के लिए तो एक जुद् जुति कहा जाता है शिर्व बाबा का भी लॉंग बूठ है ना अब तुम बच्चे समझते हो हम बाबा को याद करेंगे फर्स क्लास बनेंगे कोई कोई फैशनेबल होते हैं तो जुतियां भी चार-पांच रखते हैं नहीं तो आत्मा की जुति एक है पाउं की जुति भी ए एक होनी चाहिए परन्तु यह एक फैशन पढ़ गया है अभी तुम समझते हो बाब से हम क्या वर्सा पाते हैं हम उस प्राडाइस के मालिक बन रहे हैं हेवन को कहा ही जाता है वंडर ओफ वर्ल्ड जरूर हेवनली कॉड़ फादर ही हेवन स्थापन करेंगे अब तुम प् यहां तो कितने बड़े बड़े महल बनाते हैं यह सब खत्म हो जाएंगे तुम वहां क्या करेंगे दिल में आना चाहिए यहां तो हमारे पास कुछ भी नहीं है वैसे ही भल बाहर में रहस विवार में रहते हैं यह भी समझते हैं सब कुछ बाबा का है हमारे पास तो नहीं रखते हैं बाबा ही मालिक है ये सब कुछ बाबा का है घर में रहते भी ऐसे समझो साहुकारों की बुद्धी में तो ये बाते आना सकें बाबा कहते हैं ड्रस्टी हो रहो कुछ भी करो बाबा को इशारा देते रहो लिखते हैं बाबा मकान बनाओं, बाबा कहेंगे भल बनाओ, ट्रस्टी होकर रहो, बाब तो बैठा है ना, बाब जाएंगे तो सब इकठे जाएंगे अपने घर, फिर तुम चले जाएंगे अपनी राज़्थानी में, हमको फिर कल्प कल्प आना ही है, पावन पर आने, पर आता हूँ, अच्छा, मीठे मीठे सिकलते बच्चों प्रती, मात पिताब, बाप तादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुखानी बाप की, रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की, रुखानी बाप तादा को दिल वर्चान, सिक्वा प्र अबाब, धाना के लिए मुख्य साथ, पहला पॉइंट, सभी से ममत्व निकाल एक लवली बाप को याद करना है, अंतर मुखो अपनी कम्यों की चांच कर निकालना है, वैल्यूएबल हीरा बनना है, दूसरा पॉइंट, जैसे बाप ने हम बच्चों को श्रिंगार किया है, कांटों को पूल बनाने की सेवा में लग जाना है, फ्रस्टी होकर रहना है, वर्दान, ब्रह्मन जीवन में एक ब्रता के पाठ त्वारा, रूखानी रॉयलिटी में रहने वाले संपूर्ण पवित्र भव, इस ब्रह्मन जीवन में एक ब्रता का पाठ पका कर, रुहानी रुएलिटी चलती रहेगी आप्के रुहानी रुएलिटी और प्यूरिटी की चमक परमधाम में सर्व आत्माओं में श्रेष्ट है आदीकाल देपता सुरूप में भी ये परस्नालिटी विशेष रही है फिर मध्यकाल में भी आपके चित्रों की विधी फूर्वक पूजा होती है इस संगम युक पर ब्रामन चीवन का आधार प्योरिटी की रॉयल्टी है इसलिए जब तक ब्रामन चीवन में चीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना ही है स्लोगन आप सहन शिलता के देव और देवी बनो तो काली देने वाले भी गले लगाएंगे उम शान्ती